ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकात देवबंद कूत पाली की गाउं गहरा में 18 जोन को घटे तो घटना में इम्लिया निवासी इसरार की मौत हो गई थी जिसके बाद म्रतक के भाई गुल बहार की एक वीडियो वारल हो रही थी जिसमें कहा जा रहा था कि ये घटना माबली चिंग की घटना है लेकिन आज म्रतक के भाई गुल बहार और ग्राम प्रतान ने इस पर से परदा हटा दिया है और कहा मैं उस वक्त अपने भाई की मौत के सदमे में था लेकिन अब मैं पुलिस कारवाही से संतुष्ट हूँ और ये कहना चाहता हूँ कि इस घटना को राजनेतिक रंग न दिया जाए प्रदान ने कहा कि ये घटना मामली चेंग के घटना नहीं है उसकी हत्या हुई है हत्यारे गिरफ्तार होने चाहिए आपका नाम गुलबार जी हो गया समय कर दमार इस घटना चेंग लगी हो तो सही नहीं पता को उसमें पता है लिक्खा आया है आप चीर के वीडियो वाइन को जी इसमें तखा जा रहा है जी वह उस टाइम की वीडियो है साइद जब हम दफना के उसे चोटे भाई को पता ने अगले दिनी के अब दिमाग तो महरा अब तक भी सेंटर में नहीं है अब मेरे पास दो लड़का है वो कहाने लगए हमने तुम आज बात करनी है उन्होंने बस मुझे अब तक भी नहीं पता कि मैंने क्या बोला होगा स्वीडियों सही बात तो ही है अब पता निया करें तुम कहरें वाई लड़ोरी तुम कहरें वाय लगा तो हम भी मारे जबते हैं इतने लोगों पर आपने नाम दियते प्रिक में मुकदमा लिखे दिया अब तर कारवाई कोई नहीं पर मुकदमा लिखा गया अब एक आपने वाईल वीडियो में तो बोला है इसके वारे मुझे सही नहीं पता मैंने क्या बोल लाई क्या करें तो है तो है तो है तो है तो है बिल्वकुल सम्झों के मेरा मांड खराव और दिल्वकुल जब चोटा भई मरावा है मेरा काम लगड़ी काम इंडु मुस्लमा है तीस साल से काम कर रहा है इंडु में करूआ हमरा तो जानों चीदरों और अमें तो इन्साफ ये चाहिए के हमारे भाई को जिसने मारा उसकी साथ जो है वही होना चाहिए जो महरे भाई की साथ हुआ अपका नाप गराम परधान इमिलिया इसरार की जो हत्या हुई है वह एक फनीचर मिश्तरी था और वह डहरा गाउं में गया कैसे गया ये तो मैं नहीं जानता लेकिन उसकी एक हत् है और इसमें कोई जातिवाद या हिंदू-मुसलिम वाला मामला नहीं है और उसमें परसासन जो है और पुलिस सही कार्रवाई कर ली और हमें उम्मीद है कि वह सही कार्रवाई करेंगे तो सही है उस समय वह होस्मन नहीं था जो उसका पहले वीडियो वाइरल रहा उसकी त कि भी तब इत्खराब है ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी खबर तहकिकात हकिकात